नमस्कार दोस्तों, क्या आप अपने बोस की चिक-चिक से प्रेसान हैं, वाइफ की किट-किट से प्रेसान हैं, आप पडोसी की तरक्की से जलन हैं आपको, आदी-ादी ऐसी बिमारियां जिनकी वसे से आपको हो गई है स्ट्रेस और उसकी वज़े से एनिंद्रा, पेट में गड़वर्ड, गैस, धेर सारी बिमारियां हो गई हैं आपको, तो ये सेसन आपके लिए है, आज हम बात करने जा रही हैं एक ऐसे योगासन की, जिसके जरिये आप पांच मिनट में इन सभी प्रोब्लम्सों से दूर हो जाएंगे, मिन्स आपकी स्ट्रेस दूर हो जाएग इसके लिए हमें चाहिएगा एक रुमाल और एक अरायम दायक कुरसी जहां पर आप बैट सकें हराम से, आप इसे ओफिस में भी कर सकते हैं, तो आईए शुरुआत करते हैं इस योगासन की, सबसे पहले आप एक अरायम दायक कुरसी पर अगर आप ओफिस में हैं या घर प रख लीजियें और अब आपको जो अगला काम करना है अपने पूरे स्रीर को और स्वांस को ढिला छोड़ देना है, और धीरे से अपनी जेब से रुमाल निकालिए, और रुमाल को जोर से जटका कर तीन बार बोलिए, भाड में जाए दुनिया, भाड में जाए बोस, भाड में जाए सब लोग, और चद्दर को पूरी तरह तान ले, कमर को पीछे की तरब जुकाएं और एक मिनट तक इसी अवस्था में रहें, अब आप देखेंगे कि आपकी सारी स्ट्रेस दूर होती जा रही है, चेहरे पे चमक आ रही है, इसके लिए जो जो सावधानिया बरतने की जरूरत हैं, उनका विशेश कर ध्यान रखी, कभी भी ओफिस में दो इसे चुगल खोरों के सामने ने दोराएं, इससे आपकी नोकरी पर भी बात आ सकती है, अगर आप कभी भी इस आसन को कर रही हैं, और जो एक मिनट का आराम का समय होता है, उसमें अगर कोई खलर डालेगा, तो आपकी स्ट्रेस बढ़ेगी ना की घटेगी, इसका विशेश कर ध्यान रखें, और जो सबसे इंपोर्टेंट है, वो ये हैं कि आपको हमिसा, अगर आप इसे ओफिस में कर रहे हैं, तो इसका ध्यान रखें, जैसे ही कोई आपको पकड़ता है, आप सिरे से मुकर जाएं, सर मैं ऐसा कोई योगासन नहीं कर रहा हूँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दू, अबराहम लिंकल भी इसी को करते थे, इसी योगासन का भ्यास करते थे, लेकिन उनका तरीका ज़रा सा अलग था, वो पेपर पर लिख कर उसे फाड़ कर फैंक देते थे, लिखते वो बिलकुल सेम ही थे, भाड़ में जाए दुनिया, भाड़ में जाए बोस, भाड़ में जाए सब लोग, तो दोस्तों इस योगा को कीजिए और अपने स्ट्रेस को भगाईए, दीजिए हमारे कमेंट बोक्स में आकर इसके लाब के बारे में लिखिए, ताकि हम भी और लोगों को जागरु करवा सकें इस योगासन के बारे म बताईए दोस्तों कैसे लगा आज का सेशन प्लीज लाइक और सब्सक्रार आवर चैनल धन्यवाद दोस्तों